Hi guys, welcome back to my channel दोस्तों ये तो आप सब जानते ही हैं कि बाल हमारी personality में कितना important role play करते हैं अगर आपके बाल manageable नहीं है, dry and frizzy है, damaged है, अच्छे नहीं देख रहे हैं तो आपकी overall personality भी effect होती है आप अच्छे नहीं लगते हैं, आप well groomed नहीं लगते हैं तो हर किसी की एक्षा होती है, लंबे, घने, straight बाल जो आपकी personality को और enhance करें बट खासकर गर्मियों में, sweat की वज़े से हमारे बाल बहुत जादा dry and frizzy हो जाते हैं और घर पे इसका solution मिलना बहुत मुश्किल होता है कई सारे लोग salon जाके, paddler जाके, smoothing, kerating कराते हैं पर उसमें बहुत जादा chemicals यूज होते हैं, pricey होता है, बहुत जादा costly होता है हर कोई effort नहीं कर सकता है और कुछ समय के बाद आपके वो वाले बाल भी नहीं रहते हैं वो बहुत जादा dry और damaged हो जाते हैं इसलिए दोस्तों आज मैं घर बैटे एक बहुत ही easy और सस्ता से solution आपके साथ शेयर कर रही हूँ जबकि बालों को बिल्कुल smoothening वाला effect देगा कोई पैसे जादा नहीं लगने वाले हैं, कोई जादा महनत नहीं है बाल बहुत ही जादा silky, shiny और smooth होने वाले हैं वह भी सिफ एक इंग्रीडियंट से तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की बढ़ियांसी वीडियो तो आज का मारे इंग्रीडियंट है मैयो नीज मैं यापे वेज मयो यूज कर रही हूँ आप एगवाला भी यूज कर सकते हैं मैयो नी सबको बहुत पसंद आता है हम सबके घरों में available होता ही है बट क्या आप जानते हैं कि हमारे बालों के लिए भी बहुत बढ़ियां काम करता है इसे आपको अपने scalp में नहीं लगाना है सिर्फ लेंथ में लगाना है बालों की अभी मैं आपको लगा कर दिखाती हूँ यानि सिर्फ बालों की लंबाई में लगाना है उपर सिर में आपको इसे नहीं लगाना है इस तरह से छोटे-छोटे से section निकाल के आपको अपने बालों में मसलना है बालों की strands में इसको मसलना है फिंगर टिप्स में लेके और इस तरह से आपको मसलना है सिर्फ बालों की length में आप बिल्कुल ध्यान से देख लें मैं कहां से कहां तक लगा रही हूँ मैंने उपर head में scalp में नहीं लगाया है वहाँ पे आपको नहीं लगाना है स्मूद बनाते हैं और आपके बालों को straighten भी करते हैं regular use यानि कि हफ़ते में एक बार आपको इसे use करना है रोज नहीं करना है regular use जब आप करेंगे हफ़ते दर हफ़ते तब के बाल दीर दीर straight होने लगेंगे इसका procedure बस आप ध्यान से देख लें जिस तरह से मैं कर रही हूँ जितने पतले आप strands ले सकते हैं उतने पतले strands लीज़े उतना बढ़ियां आपको result मिलेगा और इसको बालों में rub करना है अच्छे से मसलना है अपने strands में अपने hair sharks में इस तरीके से बहुत ही बढ़ियां और easy से solution है दोस्तों मैं चाहूँ तो मैं आपको बहुत सारी remedies बता सकती हूँ बालों को straight करने के लिए coconut के साथ, coconut milk के साथ पर सारी चीज़ें time taking है आपको बनाना पड़ेगा, लगाना पड़ेगा mayonnaise readily available होता है हम सब के घरों में होता ही है और नई भी है तो आप बाहर से से अराम से ला सकते है किसी भी shop में, किसी भी grocery shop में आपको मिल जाएगा कुछ भी इसमें बनाना नहीं है, सीधे लेना है और लगाना है तो ये सबसी easy step मुझे लगा, इसलिए मैं आपके साथ share कर रही हूँ इसे आपको लगाना है बालों की strands में बिल्कुल अच्छी तरीके से और उसके बाद लगा कर आपको 20-25 मिनट के लिए छोड़ देना है 20-25 मिनट बाद आपको शैंपू करना है अपने बालों को और उसके बाद आपके बालों की smoothness और silkiness आप खुद देखेंगे दोस्तों अगर instant result आप चाहते हैं तो जितने भी strands आपने अलग-अलग से बनाए थे उसमें silver foil को लपेट कर 25 मिनट तक के लिए छोड़ दें बेकुल ऐसे ही straight बाल और नहीं तो नॉमली आप बन बनाके भी रख सकते हैं उसके बाद शैंपू से wash कर लें अपने बालों को बहुत ही जादा आपके बाल सिल्की शाइनी और स्मूथ होने वाले हैं मैं कोशिश करती हूं कि आपके लिए simple से simple remedy लेके आऊं तो अगर पसंद आती है तो लाइक जरूर किया करिए शेर किया करिए और चानल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजे मिलती हूं नेक्स वीडियो के साथ तिल दिन टेक केर और बाई बाई